गुड मुर्णिंग यर्यवान टुडर विल स्टरी चेप्टर नंबर 20 चेप्टर नेम इस मीन्स ओफ कम्यूनिकेशन हम देख चुके थे कि मीन्स ओफ कम्यूनिकेशन में होता क्या है पोस्तल सिस्टम की बारे में हमने पढ़ा था अब में स्टार्ट करते हैं यहां से अबैँ लेतर में गतोचया है ना फार्टर लेटर नि करता हम यहां रिखने के बाद में अप Casa Walker ने लेटर भी में करते हैं तो यहां क जालके आजाते हैं प्रोम द लेटर बोक्स देखो ऑना पस्तियों को सारे को करता है और जिस एडरिस के होती है उस एडरिस पे पेच बेचते हैं collect letters collect मतलब इखटा करना है ना इखटा करते है from letter box from का मतलब होता है say letter box से अब देखो हमने यहाँ पर चिठ्थे राली तो यहाँ से collect कौन करेगा postman है ना letter box से कहाँ से collect करेंगे letter box से collect करना means इखटा करना at a fixed time every day fix time मतलब एक निश्ची समय होता कि एक पर 11 बज़े collect करना है तो 11 बज़े ही collect करना है मतलब 11 बज़े आपको साई किठ्थियां से निकालनी है letter box में से तो postman 11 बज़े ही निकालेगा fix time होता time change नहीं होता है na everyday everyday मतलब रो जाना text them to head head post office head post office देखो अब पी जो head post office होता है नहीं वहां ले जाता है वो है ना देखो यहां पर head post office a t h e the p o s t post o f i c office t h e d t h e s e d s l e t s letters a r e r h t a m p d stamped by the postmaster देखो at the post office these letters are stamped by the postmaster तो जो postmaster होता ना वहीं चिट्छों पर seal लगाता है ने stamp लगाते है ना t h e the s t a m p d stamps letters a r e r a r a r a n g arranged i n e s l o t slots according according मतलब उसकी the stamps letter are arranged according according मतलब सही तरीके से जमाते हैं वो arrange करते हैं किसके according name to the place they should reach कौन-कौन से जगा उनको जाना है जैसे उनको रतलाम जाना है तो रास्ते में कौन-कौन से विलेज आते हैं तो उनको विलेज की सबसे वो इसके आनू सहसो को arrange कर लेते हैं कि हां पहले यहां पर पेचला वद आएगा या फिर करवड अएगा उसकी बाद रखेंगे फिर करवर वाली रखेंगे फिर रर्वाली रखेंगे तो इस आप से ती एस टी आई एने टी इस टेस्टेनेशन इन बिग बेक्स बाइ बसेस ट्रेंज एंड एरोप्लेंज तेको उसके पाद वह क्या करते हैं उनकी सही जोग अपर जहां पर चिठ्छों की पहुचान होता है बड़ बेग में भड़ते हैं जा तो बस में भेज देते हैं या ट् या पार्सल की जाती है पता है अपको उसके बाद आता है डबली एचे इन वें टी चिवाइदे आर इसे रीच देयर डैसनेशन के बाद वह अपनी सही जगोपर पहुच जाती है इंडिया मेरे रहे हैं और हमने अमेरिका भेजी तो किसे जाएगी वह तो एरोप्लेंस जा जैसे कि हम पेटलाओद में हैं तो में पोस्ट अपर जाववा है तो साही डाग जाववा चल जाएगी अब जाववा से वह भेज़ देंगे कि कहां कहां की है उस उस जगह पर वह पार्सल करवा देते हैं आल दे पोस्ट ओफिस दे लेटर्स आर सोर्टेज अगेंस एकोर्डिंग टू देर एरिया मेंशन देखो फिर जब वह वहां जाती न में डिस्टिक में तो वहां पर फिर उनको अरेंज करते हैं कि कौन-कौन से एरिया की चिथी है उस आप से वह अरेंज कर देते हैं फ्यू पोस्ट में डिलिवस्ट दे लेटर तू द 2ट अरेंड परशन प्रसंड़ और हैं का फिर जाकर जांके चिथी देता है इन दिकाल कोई मतलब जिसके पर हिएी नाम फिर दीकिस सोब टाइं जाकी गए ऌरब उस प्छों ँसको टू ध मील जाती है पहले से टीपट जाएक किसे वां अपसे विटनियस ने किया पॉस्ट में नी की बागे करना पर भाएन कॉस्ट किया कि processors क्यिंद कि कुर्फ let होते हैं उनको या तो वो ट्रेन में या बस में है ना या फिर एरो प्लेन में वो बेद देते हैं महाँ पर उनके डाव चले जाती है उसके बाद वो जब पोश्टी है कहां पोश्टी है उनके में पोस्ट होपीस में फिर में पोस्ट होपीस में फिर अरेंज किया जाता है कहां कहां का एरिया कहां कहें कहां के लिए उनको औरेंज करकर पोस्टर में जो होता है वो दे देता है जिनके नाम के चिठ्थी होती है उन्हें ठीक है अब देखो यहां पढ़ते हैं लो एंजी लो टी एमी टाइम एजी ओ अगो देखो लोंग टाइम अगो मतलब बहुत साल पहले वहना बहुत साल मतलब बहुत ज्यादा ही पुराने जब राजा महारजा लोग देना उनकी बात हो रही है ठीक हम लोग कोई भी नहीं थे अब देखो यहां लिखा है कि लोग कभू साल पेले पुराने टाइम में क्या होता था पीजन कभूतर का यूज किया रहे था किसके लिए संदेशों को भीजने कि ले कभूतर उड़े ना चोंतर होते थे वह संदेश लेकर जाते थे चिठी लेकर जाते ए जगह से तुसरी जगह पर उनकी गले में संदेश या जो चिठी लिखी तो वह खुद अपने पेरों से चल कर पेदल पेदल वहां तक जाते थे और वाट इस मेथर यूज तो टेक वेरी लॉंग डिस्टेंस लेकिन यह जो चीजे होती थी ना यह बहुत लंबी दूरी के लिए होती थी पता है कोभी कभी तो घोड़े से जा रहा है जिट्थी देन देड है ना डाउ है भी चीजें RJ में तो घ्जोन वहें महां बोर्टिफेंस यूज उट यूज इन मतलब खेचिते हैं रहें लेटर मतलब पत्र किसी को make sure that you have, अगर आप किसी को later भीचते हो न तो आपको sure होना चीज के लिए sure मतलब निश्चिन्त होना चीज है, किस चीज के लिए FII XCD fixed stems on the correct value on the envelope को, आप चिठ्थी भीचते हो तो step के लिफाप होता है, उसके अंदर आपके चिठ्थी ये ठीक, लिफाप पे पेक होता ह तो उसके उपर stem लगा हो proper तरीके से न, सही value लगी हो, यानि कि आपको पता है कि यहां लगाना ही, तो यहीं यहां यहां नियुक्त आपने गलत stem लगा दिया है या इदर उदर लगा दिया है न, वर हम post आपके से कोई चीज भेचते से हमें stem लगाना ही पड़ता है न, write the name and address correctly and neatly, देखो आपने को जहां पर भेजना है तो उसका address लिखोगे, जिसे मेरा तो आप proper नाम लिखोगे है न, सही writing में लिखोगे, गलत लिखोगे न, write the correct pin code, pin code भी सही लिखना है, अगर हम बामन्या भेज रहे हैं तो 45770 है न, हट्रवा का pin code अलग लगाता है तो proper pin code भी लिखना है तो अगर हम किसको लेटर भेज़े तो हमें ध्यान लखना है कि envelope पे जो stem है वो सही तरीके से लगाए, address सही लिखे, नाम सही लिखे, spelling mistake भी नहीं करें और pin code है वो भी हाँ सही लिखे, ठीक है